नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम लोग GOLDEN BILLION CONSPIRACY THEORY की बात करेंगे। अक्सर कर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और उनके और important officials GOLDEN BILLION CONSPIRACY THEORY की बात करते हैं। और इस पर्टिकुलर थ्योरी के थ्रू बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि व्लादिमीर पुतिन अपने वॉर प्रोपेगेंडा को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, और बहुत से लोग ये बोलते हैं कि रशिया की जो पर्टिकुलर थ्योरी थी जो कि 1990 के लगभग पे दी गई थी, ये बिल्कुल सही है। हालाँकि 1990 से लेके आज 2022 में इस थ्योरी के मायने बहुत हद तक बदल चुके हैं। और अभी 20 जुलाई को फिर से व्लादिमीर पुतिन ने इस GOLDEN BILLION CONSPIRACY THEORY का नाम लिया और उसके साथ साथ इंडिया को भी जोड़ दिया। व्लादिमीर पुतिन की थ्योरी क्या बोलती है कि भाई दुनिया की जो सबसे एडवांस्ड और डेवलप्ड कंट्रीज है उनके यहाँ पे जो एक बिलियन के लगभग की आबादी रहती है, बस वही GOLDEN BILLION है, वही सारे रिसोर्सेज अपने पास रखेंगे, वही सारी डेवलपमेंट अपने पास रखेंगे, वो दूसरे को डेवलप नहीं करने देंगे, वो दूसरे के रिसोर्सेज पे कब्जा करने की कोशिश करेंगे। देखो इन्होंने इंडिया को कैसे लूटा है। जी हाँ, इंडिया को प्लंडर किया गया है इस GOLDEN BILLION के द्वारा, यह भी व्लादिमीर पुतिन ने अपनी थ्योरी में कहा है। अब ये कौन से प्लंडर की बात करते हैं, तो जितना मुझे समझ में आ रहा है ये जो इंग्लैंड ने हमारे ऊपर 200 साल राज किया है, शायद उस कंटेक्स्ट में ये बात कर रहे हैं। बेसिकली पास्ट को, हिस्ट्री को कोट करते हुए रशिया के ऑफिशियल्स अक्सर कर ये कहा करते हैं कि ये जो सबसे एडवांस देश है, जो 100 करोड़ की आबादी है, ये भाई सारी लूट मार के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब ये कौन से एक बिलियन की बात कर रहे हैं, कौन सी कंट्रीज की बात कर रहे हैं, तो देखिए कभी-कभी इन कंट्रीज को ओईसीडी के साथ डिनोट किया जाता है, organisation for economic cooperation and development. इसमें लगभग 38 मेंबर कंट्रीज आती हैं। दुनिया की सबसे एडवांस्ड, सबसे डेवलप्ड, सबसे पावरफुल, सबसे अमीर कंट्रीज। नॉमिनल जीडीपी के हिसाब से आप कह सकते हो कि 49.6 ट्रिलियन डॉलर, दुनिया की 62% जीडीपी नॉमिनल के हिसाब से उन ओईसीडी के पास है। और अगर आबादी देखा जाए तो लगभग 120 करोड़ की आबादी। अब आप कह सकते हो कि एक बिलियन होता है लगभग 100 करोड़, तो उससे थोड़ा ज्यादा ही है। बट इनिशियली अगर आप देखो जब ओईसीडी की स्थापना की गई थी तो उसके ऑफिशियल फाउंडिंग मेंबर्स थे Austria, Belgium, Canada, Denmark, France, Germany, Greece, Iceland, Ireland, Italy, फिर Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey, United Kingdom, United States. बाद में फिनलैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड ने भी ज्वाइन किया। तो ये जो कंट्रीज है ना, आप कह सकते हो कि ये डेवलप्ड कंट्रीज है, काफी आगे बढ़ चुकी हैं ओवरऑल अपने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स में, काफी पैसा है, आबादी कम है, डेवलपमेंट ज्यादा है। तो ये पर्टिकुलर कंट्रीज अपनी ग्रुपिंग बना के बाकी पूरी दुनिया को लूट रही हैं, ये बोलना है व्लादिमीर पुतिन का। वैसे मैं बता दूँ, इस थ्योरी को शुरुआत की थी ए कुज़मिक ने। ए कुज़मिक एक्चुअली में पेन नेम है, रियल में इस रशियन का नाम था।
एनाटोली के तिसिकुनोव, इसने किताब लिखी थी the plot of the world government Russia and the golden billion. 1990 में किताब लिखी गई थी 1991 में सोवियत का विघटन हो गया था। और उस समय पे इस किताब में क्या लिखा गया कि जो वेस्टर्न नेशंस हैं, इनको ऐसा लगता है कि पॉपुलेशन हद से ज़्यादा बढ़ जाएगी तो ओवरऑल इनकी हेगोमोनी पे चैलेंज आएगा, इकोलॉजिकल चेंज आएगा और इनके लिए सफिशिएंट रिसोर्सेज नहीं बनेंगे। ये जो ओईसीडी के अंदर रहने वाले 100 120 करोड़ लोग हैं ना, ये हद से ज़्यादा पावर को, हद से ज़्यादा एनर्जी रिसोर्सेज को यूटिलाइज करते हैं। और जब ये बाकी दुनिया में आबादी बढ़ते देखते हैं तो ये नर्वस हो जाते हैं, इनको लगता है कि हमारे सारे रिसोर्सेज ये ना कहीं खींच ले जाएँ और ये दुनिया भर में अपना वर्चस्व फैलाना चाहते हैं। और इस बात को शुरुआत में रशिया ने जस्टिफाई भी किया है। यूएस ने दुनिया भर की कंट्रीज़ में बवाल मचाया, ईरान, इराक, ऑयल रिसोर्सेज को कब्जाने के लिए, अपनी हेगोमोनी को चलाने के लिए। कॉलोनियलिज्म को भी यहाँ पे जोड़ा गया है कि जो कंट्रीज़ थी, फ्रांस हो गई, स्पेन हो गई, इंग्लैंड हो गई, यूएस हो गई, ये सब कॉलोनियलिज्म में इन्वॉल्व थे। रशिया भी इन्वॉल्व था, मैं ये भी बता दूँ आपको, रशिया अपना नाम नहीं ले रहा है। तो ये कॉलोनियलिज्म करने वाली कंट्रीज़ बहुत लंबे समय से दुनिया को लूट रही हैं और अपने सौ करोड़ लोगों के लिए बेहतर करना चाहती हैं। तो ये तो थ्योरी का वो फॉर्म था जो कि इनिशियली प्रोपाउंड किया जाता था। अब ओवरऑल जो थ्योरी का फॉर्म हमारे सामने निकल के आया है, उसको व्लादिमीर पुतिन अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसा भी बताया गया। रशिया के अंदर अक्सर कर ये व्यू पॉइंट फैलाते हैं व्लादिमीर पुतिन कि जो वेस्ट है वो रशिया के युद्ध को डीमोरलाइज कर देगा, अपनी वैल्यूज़ के थ्रू निकृष्टता की तरफ़ लेके जाएगा, रशियन इकोनॉमी को वेस्टर्न कंपनीज़ डिस्ट्रॉय कर देंगी। और ओवरऑल जब रशिया यूक्रेन वॉर हुआ और वेस्टर्न कंट्रीज़ ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए, तो इन सैंक्शंस के बेसिस पे व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि देखो ये जो GOLDEN BILLION THEORY है सही है, देखो कैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ रशियंस को बर्बाद करना चाहती हैं। तो अपने वॉर प्रोपोगंडा को भी GOLDEN BILLION कॉन्स्पिरेसी थ्योरी से जस्टिफाई कर रहा है व्लादिमीर पुतिन। वैसे मैं आपको एक बात बताऊँ कि GOLDEN BILLION THEORY में जो सारी बातें बोली जा रही हैं सब गलत नहीं है, कुछ हद तक वेस्टर्न कंट्रीज़ के ऊपर जो इल्जाम लगाए गए हैं वो सही है। और पास्ट में ये जो सबसे एडवांस्ड और डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, इन्होंने अत्याचार किया है, शोषण किया है, नेचुरल रिसोर्सेज पर कब्जा करने की कोशिश की है। ऑयल के लिए तो यूएस ने कितनी जंगें की हैं पूरी दुनिया भर में। लेकिन आज की डेट में रशिया जिस पर्टिकुलर प्रोपोगंडा के लिए इस GOLDEN BILLION THEORY को इस्तेमाल कर रहा है वो भी सही नहीं है। रशिया की सिक्योरिटी काउंसिल के जो सेक्रेटरी है निकोलाई पात्रुशेव, उनका यह बोलना है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है ये ह्यूमन राइट्स, फ्रीडम और डेमोक्रेसी के पीछे छुप जाती हैं, जबकि अपने GOLDEN BILLION डॉक्ट्रिन के अंदर इन्होंने दुनिया भर में ह्यूमन राइट्स का हनन किया है, फ्रीडम को वायलेट किया है, डेमोक्रेसी को दबाया है। और अब ये रशियन यूथ को डीमोरलाइज करके, नीचा दिखा के, ओवरऑल हमें हरा के हमारे रिसोर्सेज पे कब्जा करना चाहते हैं। मतलब इस GOLDEN BILLION THEORY के थ्रू आज की डेट में जो रशियन एलिट्स हैं वो ओवरऑल वेस्टर्न कंट्रीज़ को क्रिटिसाइज करके, वेस्टर्न कंट्रीज़ की मोडस ऑपरेंडी और स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करके रशियन यूथ्स के सामने अपने यूक्रेन वॉर को जस्टिफाई कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि देखो ये वेस्टर्न कंट्रीज हमारे खिलाफ क्या करती हैं, देखो हमें कैसे तबाह कर रही हैं, देखो हमारे ऊपर कैसे अटैक कर रही हैं, देखो हमारी इकोनॉमिक पावर को रोक रही हैं, हमें इन्हें रोकना है। तो एक प्रकार का प्रोपोगंडा है जो कि अपनी डोमेस्टिक एजेंडा के लिए रशिया इस्तेमाल करता है। कुछ हद तक GOLDEN BILLION THEORY में जो कुछ भी लिखा था वो गलत नहीं था, लेकिन आज की डेट में जिस रेटोरिक में रशिया इसको इस्तेमाल कर रहा है वो कहीं हद तक गलत नजर आ रहा है। कुछ हद तक देखिए ये बात रशिया की सही है कि नाटो का इनलॉजमेंट नहीं होना चाहिए था, इस वॉर को रोका जा सकता था। तो GOLDEN BILLION THEORY के कुछ स्पेसिफिक हिस्से सही भी बैठे हैं यहाँ पे, लेकिन जिस बेसिस पे रशिया इस GOLDEN BILLION THEORY को इस्तेमाल करके अपने वॉर को जस्टिफाई कर रहा है वो भी सही नहीं। आपके माइंड में इस GOLDEN BILLION THEORY को लेके क्या व्यू पॉइंट है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें। Have a great day.